हलो दोस्तों वेलकम बैक टो मैं चानल आप लोगों के लिए मैं लेकर करके आ चुका हूं क्लास नाइन्थ का फर्स्ट टर्मिनल एक्जामिनेशन 2022 का संस्क्रित और उसका मैं क्वेशन लेकर करके आ चुका हूं तो चले स्टार्ट करेंगे वीडियो और देखना शुरू करे प्रसन और उसके यहां पर लोग देख रहे होंगे पहला नाम है पहला क्वेशन आपका निरगचती में कौन सी संदी है तो यह हो जाएगा आपका उप्शन नंबर सी विशर्ग अगला है देवाला यह में किन-किन वर्णों की संदी होई है तो और जोर आ अगला सवाल हम हम लोग देखेंगे तो गनेशह का विच्छेद क्या होगा तो गन जोर इशह अगला हम लोग अगर सवाल देखेंगे तो यह आपका आता है यहां पर संदी के कितने भेद होते हैं तो संदी के तीन भेद होते हैं यानि उप्शन नंबर सी अगला सवाल हम लोग देखेंग तो यहाँ पर है नास्ति किस संधी का उधारन है तो यह हो जाएगा आपका option number B अगला सवाल अम लोग देखेंगे तो यहाँ पर है चो क्या है तो चो एक तरह से चो मिन्स होता है एक तरह से संग्या अगला सवाल अम लोग देखेंगे तो तत्रयास्यामो यत्रधनापती मिर्त्युवर्ता भविश्यती इस वाक्य में कितने अव्यव है तो यह हो जाएगा आपका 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 किस वाक्य में तदा अव्यव है तो यह हो जाएगा आपका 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 किस वाक्य में तदा अव्यव है तो यह हो जाएगा अगला है तवामी तवामा दी देवह पुरूसः पुरानाः डैस लोग किस गरंद का उधत है तो यह हो जाएगा आपका उप्शन बर ए उपनिशत का अगला सवाल हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे है इस अस्तूति ही पार्ट में कितने पद है तो यह हो जाएगा आपका को प्राप्ट किये बीना लोटती है अगला सवाल हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे है मानव का दुर्जय दुर्जय सत्रू कौन है तो यह हो जाएगा आपका अप्शन मंत्र किस वेद में संकलित है तो ये हो जाएगा आपका option number ए रिख वेद में अगला हम लोग देखेंगे तो लोभा विष्टः चक्रधराः पाट के लेखा कौन है तो ये हो जाएगा आपका option number B विशुनू शर्मा अगला सवाल हम लोग देखेंगे तो ब्राहमन पुत्रों ने किस नदी में असनान किया था तो यह हो जाएगा आपका उप्शन नमबर C श्रिक्प्रा अगला है अर्थवेद में कितने कांड है तो यहाँ पे अर्थवेद में 35 कांड है अगला सवाल हम लोग देखेंगे तो यक्षे युधि स्ठिर रह समवादः पाट किस गरंद से लिया गया तो यह हो जाएगा आपका उप्शन नमबर B महाभारत पाट से अगला है वयमया पैति साह सिका है किसका कतन है तो यह हो जाएगा आपका उप्शन नमबर B ब्राहमन पुत्रों का अगला सवाल हम लोग देखेंगे तो अनेक पदों का एक पद हो जाने को क्रिया को क्या कहते हैं तो यह हो जाता है आपका Option बर A, समास अगला हम लोग देखेंगे तो राज पुरुसह पद में कौन सा समास है तो यह हो जाएगा आपका option number B ततपुरुष अगला सवाल हम लोग देखेंगे तो महादेवः पद का विग्रह क्या होगा तो यह हो जाएगा आपका यहाँ महान, महान, देवः अगला हम लोग देखेंगे तो नीलम, कमलम का समस्त पद कौन सा है तो यह हो जाएगा आपका option number B नील कमलम अगला सवाल हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे है किस समास का पहला पद संख्या वाचक होता है तो यह हो जाएगा आपका option number A दुइंगू समास का है अगला हम लोग देखेंगे तो असिद्ध का विग्रह क्या होगा तो यह हो जाएगा इसका आपका जो सही अंसर होगा वो होगा आपका उप्शन नुबर A नासिद्ध अगला हम लोग देखेंगे राष्ट यासा पतिह का समस्त पद कौन सा है तो यहोझाएगा आपके option न're राश्टा पतिः अगला है सुर्याए किस सब्ड का रूप है तो यहोझाएगा आपका option न'mेर भी सुर्य अगला सवाल हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे ही गगने में कौन सी बिभक्ती है तो यह हो जाएगा आपका option number C, सब्तमी विभक्ती है अगला हम लोग देखेंगे तो सा किस सब्द का रूप है तो यह हो जाएगा आपका option number E, एतत रूप है अगला हम लोग देखेंगे किस सब्द का रूप प्रथमा विभक्ति के समानी दूतिया विभक्ति में भी होता है तो यहाँ पर का ऊप्शन दूप्छा आप किस मंबडरे रूप Calm 117 अग्ला हम लोग देखें तो तो यहां पर है सुकल सुकल या जूर वेद में कितने अधिया हैं तो यह हो जाएगा आपका अप्शन नुबर भी पचास अगला है सिक्षक संस्कृत का महत्व कब बताएंगे तो यह आप इसके कहानी को परहे होंगे तो उसमें आएगा आजह यानि कि आजह अगला है कौन स्रेश्ट व्याकरन थे तो यह हो जाएगा आपका अप्शन नुबर सी पानीनी अगला हम लोग देखेंगे तो यहाँ पर अगला कोशन है आचार विचार और भावनाएं किस कक्षा में है किस वरी किस भासा में है तो यह हो जाएगा आपका अप्शन नुबर यह संस्कृत अगला है विरलम का अर्थ क्या है तो यह हो जाएगा आपका उप्शन नमर भी दुरलब अगला सवाल हम लोग देखेंगे तो कितने युवक सास्त परंगत थे तो यह हो जाएगा आपका उप्शन नमर भी तीन अगला सवाल हम लोग देखेंगे तो ज्याना भारह किरिया विना पाठ किस गरंथ क्या संपादित अंस है तो यह हो जाएगा आपका अप्सन नमबर है हितो पदेश अगला सवाल हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे है इस्तिरी पुरुष सब बिरिक्षो के पड़ती ममता सील थे या किस नाटक में वर्नी थे तो यह होगा आपका अप्सन नमबर भी अगला हम लोग देखेंगे सुरिया तापिते जेस्ट मास का वर्नन किस ने क्या था तो यह हो जाएगा आपका अप्सन नमबर भी काली दास ने अगला सवाल हम लोग यहां देखेंगे तो गिरिस्म के ताप में ताप से संतप्तों की रक्षा कौन करता है तो यह हो जाएगा आपका अप्सन नमबर भी विरिक्ष अगला सवाल हम लोग देखेंगे तो यहां पे है अभी हीतम का अर्थ क्या है तो यह हो जाएगा आपका अप्सन नमबर भी कहा अगला सवाल हम लोग देखेंगे तो यहां पे ब्रहमा भी किसको परसन नहीं कर सकते हैं तो यहां पे हो जाएगा आपका अप्सन नमबर भी दुर्जन की दोस्ती और लास्ट कोस्टन है कि कौन आरंब किये हुए कार में बाधा आने के बीच में ही छोड़ देते हैं तो यह हो जाएगा आपका अप्सन नमबर सी अधम आप लोग को बता देते हैं कि यह परसन जो है यह ओरिजिनल परसन पत्र नहीं है यह प्रेक्टिस सेट है इसको आप लोग का एक्जामनेशन अच्छे डंग से समाप्त हो सके और मैं आप लोगों के लिए ओरिजिनल परसन पत्र भी ले करके आओंगा तो इस चानल के साथ जुड़े हुए रहें मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में थैंक्स पर बाचिंग बाबाए